हाई हलो नमस्कार वेल्कम बैक टू मैं चैनल हाई गाइज मैं आपका कमल मेरी फिटनेस रनना चैनल मैं सभी का स्वागत है आज का टॉपिक है कि कितना टाइम दोड़ना चाहिए दिन में यह सब को मालूम होना चाहिए कि कोई किसी भी तरह दोड़ता है कोई बोलता है कि द करके क्या करते दो टाइम दोड़ते कोई बात ने दोड़ो लेकिन किसके लिए दोड़ना यह तो मालूम होना चाहिए आज के पूरा एक्स्प्रेन करूंगा वीडियो के बारे में अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो मेरी चैनल को जरू सस्क्राइब करें बेल आइकन जर कितना टाइम दोड़े दो टाइम दोड़े या एक टाइम दोड़े एक किसी को मालूम नहीं है हर कोई नेया नेया लड़का क्या करते पहले स्टाटिंग शाटिंग में दो दो बार दोड़ते दिन में सुबा और साम क्यों दोड़ना है सुबा और साम बताओ मुझे आप क मेरा स्ट्रेंध बन गया है हुआ क्या चीज बन गया स्ट्रेंध और गर दोराइब कर सकते हो तभी इतना भी करना आए ज्यादा डॉर ज्यादा तक नहीं दोड़ना की जिए लंग् Lub बहुत सारे लटके क्या करते हैं टायर बांध के दोड़ते पीछे और इतना मेहनत करते हैं जैसे लगता है कि उनका एक ही बार में नौकरी हो जाएगा मानता हूं मेहनत करो लेकिन इतना मतलग गधे की तरह दोड़ना कुछ नहीं समझ में आएगा बस आपने पागल की तरह दोड़ो बाद में कुछ नहीं आएगा ना समझ में9 नहीं के दोड़ना है तो एक ही टाइम अच्छ रहेगा है सुबह का टाइम क्या होता है वारड़ист होता है और हमारा जो पेर का जो दर्द होता है सिंग पेन होता है घुटने में पेन होता है यह ज्यादा कॉम होता है क्योंकि शुबा में हम उठे फ्रेश हुए इसलिए अच्छा है लेकिन में नहीं कहता हुआ स्ट्रेंथ वर्काउट कर सकते हो और जगिंग कर सकते हो यह चीज बहुत जरूरी है स्ट्रेंथ वरकाउट आपको करना है सामको सामको करने से अ गरना है कि चाल में आपको दोटाम दोड़ना पड़े गा क्योंकि एक टाइम होता है लेकिन दो टाइम जबुरत है बलगाले लोंगा रूट जाना पड़ता है उसके लिए माराथन के लिए दोटाइन सब्सक्रा hypothesis की मेरे खुद दोड़ता हूं माराथन मेरे मालूम है किसे दोड़ना है इसलिए अगर आप मारा थन दोड़ना है अगर सकती है अर्मि भर्थी में जा रहे हो खास करके तो ज्यादा लग दधा लड़के और 16 प्रेशर पढ़ता है। घूटने बहुत ज्यादा अगर और चार सुर मीटर से कम भी कोई दिक्कत नहीं उसमें प्राटिज करना जरूर यह रोड में करेंगे तो ओक्या होता है आपको मालूम नहीं पड़ता है दोड़ के दोड़ के आप जो रोज मेहनत करो कोई दिक्कत नहीं लेकिन ऐसा एक दिन आएगा बहुत कुछ फॉल्लेम हो सकता है घुटनों में इस कभी भी टायर ज्यादा ओजन वाला चीज कभी भी मौत दोड़ना नहीं कभी विलेगे यह बहुत सारे लड़के गलती यही करते हैं टायर फायर क्यों बांद के दोड़ना है अब बताओ मुझे क्या करें अगर आपका आर्मी में जा रहे हो ट्रायर अधर होने के बाद आपको ओं मेहनत कराएंगे कुछ कराएंगे आप इतना पहले से इतना मेहनत करके आपका जो अध Such Out ख़तम कर दोगी सही अम वे साम एक्सरसाईज नहीं करेंगे सही से निई लेंगे खाना फीना थे स होगा जो माराथन रॉनर को मतलब उनका बड़ी के सा है पुरा हलका रहता है मतलब पतला जैसा रहता है कोई भी रॉनर को देखला आपने कोई भी मतलब क्रिकेट खेला ली को देखलो फुटबॉल हकी वह ज्यादा बॉड़ी बिल्डिंग नहीं करते क्यों नहीं करते क्यों कि उनका अंदर strength बना रहता है अगर ज्यादा body बनाएंगे ज्यादा weight बढ़ाएंगे वो दौड भी नहीं पाएंगे खेल भी नहीं पाएंगे इसलिए वो अपने सरीर को maintain करते हैं अपना जितना weight चाहिए उतना ही रखते हैं ठीके दोस्तों मैं यही कहूंगा कि आप एक ही किरीज होता है रनिंग में बहुत इंप्रू मिलता है बहुत ज्यादा सामको करना है ता आप जगिंग कर सकते हो स्टेंद कर सकते हो और जो हमारा सकते हो मेडिटेशन कर सकते हो यह जरूर है मेडिटेशन साम को बहुत जरूर तक हम करने भाता है हम को हम आगे बढ़ना और कौने सा छीज आपको इंप्रूमेट मीलेगा स सब्साइब करकू करम सूबा करने साम कौन का सोब्सान गया göre क्वालिव बहुत प dar दटनी हैं लेकिन इस सुबह अअच्छा है मेरी खहल से एज़ी टाइम करो इतना जोर से महनत से करो की साम ताइंㅋ नहीं पड़े लेकिन हम क्या करते ओंचा करतें साम को भी ताइम करतें मेरा केना है क्योंकि दो और साम को medication करते योगा करते हैं strength हुआ करते हैं अगर आज क्लिए बहुत्थ आच्छा हुगा थे लिए लिए अच्छा लगा होगा तो मेरी के सबस्क्राइब करें करें आद दोस्तों को share करें thank you so much for watching मिलेंगे एक next video में बाइज सकता सकते लाओ今 मिलें एक next video